भारतीय प्रशासनिक सेवा के पूर्व अधिकारी अतुल बगई पिछले दो दशक से दिल्ली स्थित संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के दक्षिण एशिया क्षेत्रीय मुख्यालय के प्रभारी अधिकारी के रूप में कार्यरत हैं। मोंट्रियल समझौते के तहत अपनी नियुक्ति के प्रावधानों का पालन करते हुए श्री बगई भारत और आसपास के पड़ोसी देशों में संयुक्त राष्ट्र के पर्यावरण से जुड़े कार्यक्रमों के संचालन के साथ ही दक्षिण एशियाई देशों के बीच पर्यावरण कार्यक्रमों के परस्पर तालमेल की गतिविधियों से जुड़े हैं। अतुल बगई पर्यावरण के क्षेत्र में लगभग दो दशक से लगातार काम कर रहे हैं। यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम में अपनी सेवाएँ देने से पहले श्री बगई भारत सरकार के पर्यावरण मंत्रालय से भी जुड़े रहे हैं। विश्व पर्यावरण दिवस के संदर्भ में दैनिक भास्कर ने पिछले दिनों श्री बगई के यूएनईपी के लोधी इस्टेट स्थित कार्यालय में इन तमाम मुद्दों पर विस्तार से बात की थी। बातचीत के दौरान उद्योगों से रिसने वाले अवैध जहरीले रसायन और कृषि कचरे को खुले में अवैध तरीके से जलाए जाने से होने वाले वायु के प्रदूषण के साथ ही खाद्य पदार्थों के कचरे, घर में जमा किए जाने वाले कचरे और वाहनों के धुएँ से होने वाले प्रदूषण की रोकथाम से लेकर पर्यावरण चेतना तक कई मुद्दों पर चर्चा हुई। इस बातचीत में संयुक्त राष्ट्र द्वारा शुरू किए गए पर्यावरण कार्यक्रमों की प्रगति की जानकारी भी मिली और यह भी पता चला कि भारत सरकार इस दिशा में कहां तक आगे बढ़ी है। बातचीत की शुरुआत स्वीडन की वैश्विक पर्यावरण सेंसेशन ग्रेटा थनबर्ग के जनचेतना अभियान से शुरू हुई और संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास पर्यावरण कार्यक्रम को हासिल करने में आने वाली व्यवहारिक दिक्कतों पर भी चर्चा हुई। अतुल बगई ने संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के बारे में विस्तार से बताया। उनके अनुसार संयुक्त राष्ट्र के अनेक कार्यक्रमों में यह एक ऐसा कार्यक्रम है जो वैश्विक आधार पर पर्यावरण का एजेंडा तय करता है। संक्षेप में यूएनईपी के नाम से परिचित इस कार्यक्रम के अंतर्गत संयुक्त राष्ट्र तंत्र के भीतर सतत विकास के पर्यावरण संबंधी पहलू के सामंजस्यपूर्ण क्रियान्वयन को बढ़ावा दिया जाता है। यूएनईपी के काम में वैश्विक, क्षेत्रीय और राष्ट्रीय पर्यावरणीय परिस्थितियों और रुझानों का आकलन करना, पर्यावरण के संबंध में अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय नीतियां तैयार करना और पर्यावरण के सोचे समझे प्रबंधन के लिए संस्थाओं को मजबूत करना शामिल है। श्री अतुल बगई से बातचीत के आगे का सिलसिला देखिए अगले भाग में।